हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Sandeep Das Gupta and welcome to Achieverly. आज हम लोग NCERT Class 9 History का चैप्टर 2 का पार्ट 3 शुरू करने जा रहे हैं। प्रीवियस चैप्टर के लेक्चर्स अपलोड हो चुके हैं और मैंने class 9 history का एक सेपरेट प्लेलिस्ट भी क्रिएट कर दिया है। प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जो लोग नए आए हैं वहां से उन वीडियोस को देख सकते हैं। मैं पढ़ाते हुए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को स्टार मार्क करता हुआ चलूंगा, तो अगर आप बुक से पढ़ रहे हैं आप भी उन पॉइंट्स को स्टार मार्क कर लें, या फिर अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो अपने नोट्स में उन पॉइंट्स को लिख लें, क्योंकि वहां से क्वेश्चन आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। अगर आपको कुछ डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एनसीईआरटी के बुक्स को आप एनसीईआरटी के वेबसाइट से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, तो वहां से आप इस बुक को डाउनलोड कर लें और आज का लेक्चर देखने के बाद एक बार इस चैप्टर को पढ़ लें, जिससे कि आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए अब आज का लेक्चर शुरू करते हैं। Chapter 2, Socialism in Europe And The Russian Revolution. Europe में समाजवाद एवं रूसी क्रांति। हम लोगों ने पिछले लेक्चर्स में चैप्टर 2 के पार्ट 1 को कवर कर लिया है और चैप्टर 2 के पार्ट 2 को भी कवर कर लिया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको चैप्टर 2 के पार्ट 1 का और पार्ट 2 के लेक्चर का लिंक मिल जाएगा। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखा है तो पहले आप उन दोनों वीडियोस को देख लें, फिर आज के लेक्चर के साथ कंटिन्यू करें। आज हम लोग चैप्टर 2 के पार्ट 3 को शुरू करने जा रहे हैं। इसमें हम लोग The February Revolution In Petrograd के बारे में पढ़ेंगे, फिर उसके बाद आफ्टर फेब्रुअरी क्या क्या हुआ उसके बारे में पढ़ेंगे, the revolution of October 1917 के बारे में पढ़ेंगे और date of the Russian revolution के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए अब आज का लेक्चर शुरू करते हैं। The February Revolution in Petrograd, Petrograd में फरवरी क्रांति। In the winter of 1917 conditions in the capital Petrograd were grim. 1917 के सर्दियों में पेत्रोग्राद की हालत बहुत खराब थी। हमने पिछले लेक्चर में समझा था कि सेंट पीटर्सबर्ग एक जर्मन नाम था और एंटी जर्मन सेंटिमेंट्स के वजह से सेंट पीटर्सबर्ग का नाम चेंज करके पेत्रोग्राद कर दिया गया। सन 1917 की सर्दियों में राजधानी पेत्रोग्राद की हालत बहुत खराब थी। The layout of the city seemed to emphasize the divisions among its people. City का लेआउट देखकर ऐसा लगता था जैसे लोगों के बीच के डिवीजन को ध्यान में रखकर वो लेआउट तैयार किया गया था।
ऐसा लगता था मानो जनता में मौजूद भिन्नताओं को ध्यान में रखकर ही शहर की बनावट तय की गई थी। The workers' quarters and factories were located on the right bank of the river Neva. Neva river के राइट साइड में वर्कर्स क्वार्टर्स थे, फैक्ट्रीज थी। मजदूरों के क्वार्टर और कारखाने नेवा नदी के दाएं तट पर थे। On the left bank were the fashionable areas, the Winter Palace and official buildings, including the palace where the Duma met. Left bank में फैशनेबल एरियाज थे, मतलब पॉश एरियाज थे, विंटर पैलेस था, ऑफिशियल बिल्डिंग्स थे, जहां पे ड्यूमा की मीटिंग होती थी वो बिल्डिंग भी था। तो यहां से हमें पता चल रहा है कि रिवर के राइट बैंक में गरीब लोग रहते थे और लेफ्ट बैंक में अमीर लोग। बाएं किनारे पर फैशनेबल इलाके, विंटर पैलेस और सरकारी इमारतें थीं। जिस महल में ड्यूमा की बैठक होती थी वो भी इसी तरफ था। In February 1917, food shortages were deeply felt in the workers' quarters. फरवरी 1917 में वर्कर्स क्वार्टर्स में फूड शॉर्टेज की समस्या सामने आई। फरवरी में मजदूरों के इलाके में खाद्य पदार्थों की भारी कमी पैदा हो गई। The winter was very cold there had been exceptional frost and heavy snow. उस साल ठंड भी कुछ ज्यादा पड़ी थी, भीषण कोहरा और बर्फबारी हुई थी। Parliamentarians wishing to preserve elected government were opposed to the Tsar's desire to dissolve the Duma. Tsar Duma को डिसॉल्व करना चाहता था, बट पार्लियामेंटेरियंस चाहते थे कि इलेक्टेड गवर्नमेंट चलती रहे। इस वजह से पार्लियामेंटेरियंस ने जार का विरोध किया। संसदीय प्रतिनिधि चाहते थे कि निर्वाचित सरकार बची रहे, इसलिए वो जार द्वारा ड्यूमा को भंग करने के लिए की जा रही कोशिशों का विरोध कर रहे थे। On 22 February, a lockout took place at a factory on the right bank. The next day, workers in 50 factories called a strike in sympathy. 22 फरवरी को नेवा रिवर के राइट बैंक में एक फैक्ट्री पर ताला लगा दिया गया। अगले दिन उस फैक्ट्री के सपोर्ट में और 50 फैक्ट्री के मजदूरों ने हड़ताल घोषित कर दिया।
22 फरवरी को दाएं तट पर स्थित एक फैक्ट्री में तालाबंदी घोषित कर दी गई। अगले दिन इस फैक्ट्री के मजदूरों के समर्थन में 50 फैक्ट्रियों के मजदूरों ने भी हड़ताल का ऐलान कर दिया। In many factories, women led the way to strikes. This came to be called the International Women's Day. बहुत सारे फैक्ट्रीज में महिलाएं स्ट्राइक का नेतृत्व कर रही थी। इसी दिन को इंटरनेशनल वुमेन्स डे कहा गया है। बहुत सारे कारखानों में हड़ताल का नेतृत्व औरतें कर रही थी। इसी दिन को बाद में अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस का नाम दिया गया। Demonstrating workers crossed from the factory quarters to the centre of the capital, the Nevsky Prospect. Workers factory quarters पार करके कैपिटल के सेंटर में नेव्स्की प्रॉस्पेक्ट नामक जगह पर पहुंच गए और वहां पे धरना प्रदर्शन करने लगे। आंदोलनकारी जनता बस्ती पार करके राजधानी के बीचों बीच नेव्स्की प्रॉस्पेक्ट तक आ गई। At this stage, no political party was actively organizing the movement. इस स्टेज में कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इस मूवमेंट में एक्टिवली इन्वॉल्व नहीं थी। सिर्फ वर्कर्स एक दूसरे के सपोर्ट में रास्ते पे उतरे थे। फूड शॉर्टेजेस से सब ऐसे ही परेशान थे तो उन्होंने आंदोलन छेड़ दिया था। इस समय तक कोई राजनीतिक पार्टी आंदोलन को सक्रिय रूप से संगठित और संचालित नहीं कर रही थी। As the fashionable quarters and official buildings were surrounded by workers, the government imposed a curfew. जब वर्कर्स ने फैशनेबल क्वार्टर्स को, ऑफिशियल बिल्डिंग्स को घेर लिया, तब गवर्नमेंट ने कर्फ्यू इंपोज कर दिया। जब फैशनेबल रिहायशी इलाकों और सरकारी इमारतों को मजदूरों ने घेर लिया तो सरकार ने कर्फ्यू लगा दिया। Demonstrators dispersed by the evening, but they came back on the 24th and 25th. Curfew लगने के बाद जो वर्कर्स आंदोलन कर रहे थे वे शाम में डिस्पर्स कर गए, लेकिन फिर अगले दिन 24 और 25 को वो वापस आए।
शाम तक प्रदर्शनकारी तितर-बितर हो गए, लेकिन 24 और 25 तारीख को वो फिर इकट्ठा होने लगे। The government called out the cavalry and police to keep an eye on them. सरकार ने पुलिस को और कैवलरी यानी घुड़सवार सैनिकों को इन वर्कर्स पर नजर रखने के लिए तैनात कर दिया। सरकार ने उन पर नजर रखने के लिए घुड़सवार सैनिकों और पुलिस को तैनात कर दिया। On Sunday 25 February the government suspended the Duma. Politicians spoke out against the measure. 25 February Sunday को जार की गवर्नमेंट ने ड्यूमा को सस्पेंड कर दिया। पॉलिटिशियंस इस मुद्दे पर बात करने लगे। रविवार 25 फरवरी को सरकार ने ड्यूमा को बर्खास्त कर दिया। सरकार के इस फैसले के खिलाफ राजनीतिज्ञ बयान देने लगे। Demonstrators returned in force to the streets of the left bank on the 26th. 26 तारीख को बहुत सारे वर्कर्स लेफ्ट बैंक के सड़कों पर जमा होने लगे। 26 तारीख को प्रदर्शनकारी बहुत बड़ी संख्या में बाएं तट के इलाके में इकट्ठा हो गए। On the 27th the police headquarters were ransacked. 27 तारीख को वर्कर्स ने यानी डेमोन्स्ट्रेटर्स ने पुलिस हेडक्वार्टर को तोड़ दिया। 27 को उन्होंने पुलिस मुख्यालयों पर हमला करके उन्हें तहस नहस कर दिया। The streets thronged with people raising slogans about bread, wages, better hours and democracy. लोग सड़कों पर इकट्ठा हो गए और नारेबाजी करने लगे। फूड शॉर्टेजेस को लेकर, वेजेस को लेकर, वर्किंग टाइम को कम करके फिक्स करने को लेकर, डेमोक्रेसी को लेकर लोग आवाजें उठाने लगे। रोटी, तनख्वाह, काम के घंटों में कमी और लोकतांत्रिक अधिकारों के पक्ष में नारे लगाते असंख्य लोग सड़कों पर जमा हो गए। The government tried to control the situation and called out the cavalry once again. Government ने इस सिचुएशन को कंट्रोल करने की कोशिश की और फिर से कैवलरी को बुला लिया। सरकार ने स्थिति पर नियंत्रण कायम करने के लिए एक बार फिर घुड़सवार सैनिकों को तैनात कर दिया।
However, the cavalry refused to fire on the demonstrators. Cavalry ने लोगों पर गोली चलाने से मना कर दिया क्योंकि कहीं ना कहीं आर्मी भी जार से नाराज थी, क्योंकि वॉर में 70 लाख कैजुअलिटीज हुई थी। हमने चैप्टर 2 के पार्ट 2 में ये सब पढ़ा है। लेकिन घुड़सवार सैनिकों की टुकड़ियों ने प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया। An officer was shot at the barracks of a regiment and three other regiments mutinied, voting to join the striking workers. एक रेजिमेंट में सैनिकों ने अपने ऑफिसर को गोली मार दी। तीन अलग रेजिमेंट में सैनिकों ने विद्रोह कर दिया और वर्कर्स के साथ मिल गए। गुस्साए सिपाहियों ने एक रेजिमेंट की बैरक में अपने ही एक अफसर पर गोली चला दी। तीन दूसरी रेजिमेंटों ने भी बगावत कर दी और हड़ताली मजदूरों के साथ आ मिले। By that evening, soldiers and striking workers had gathered to form a Soviet or council in the same building as the Duma met. This was the Petrograd Soviet. शाम तक इन सोल्जर्स ने, वर्कर्स ने मिलकर सोवियत का फॉर्मेशन किया और जहां पे ड्यूमा की मीटिंग होती थी वहीं पे वे मिले। यहीं से पेट्रोग्राद सोवियत का जन्म हुआ। देखिए, रशिया के लोकल सेल्फ गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन को सोवियत कहा जाता था। उस शाम को सिपाही और मजदूर एक सोवियत, रूस के स्थानीय स्वशासी संगठन या परिषद का गठन करने के लिए उसी इमारत में जमा हुए जहां अब तक ड्यूमा की बैठक हुआ करती थी। यहीं से पेट्रोग्राद सोवियत का जन्म हुआ। The very next day a delegation went to see the Tsar. Military commanders advised him to abdicate. अगले दिन इन लोगों ने एक डेलीगेशन यानी प्रतिनिधि मंडल को भेजा जार से मिलने के लिए। मिलिट्री कमांडर्स ने जार से कहा कि वे अब गद्दी छोड़ दें। अगले दिन एक प्रतिनिधि मंडल जार से मिलने गया। सैनिक कमांडरों ने उसे सलाह दी कि वो राजगद्दी छोड़ दे। He followed their advice and abdicated on second March. Tsar अब समझ चुका था कि सिचुएशन अब उसके हाथ के बाहर जा चुकी थी, तो उसने उनकी एडवाइस मान ली और सेकेंड मार्च को उसने गद्दी छोड़ दी।
उसने कमांडरों की बात मान ली और 2 मार्च को गद्दी छोड़ दी। Soviet leaders and Duma leaders formed a provisional government to run the country. Soviet leaders ने और ड्यूमा लीडर्स ने एक प्रोविजनल गवर्नमेंट फॉर्म किया जिससे देश को चलाया जा सके। सोवियत और ड्यूमा के नेताओं ने देश का शासन चलाने के लिए एक अंतरिम सरकार बना ली। Russia's future would be decided by a constituent assembly elected on the basis of universal adult suffrage. Universal adult suffrage के द्वारा कंस्टिट्यूएंट असेंबली का गठन किया जाएगा और कंस्टिट्यूएंट असेंबली ही रशिया का फ्यूचर डिसाइड करेगी। तय किया गया कि रूस के भविष्य के बारे में फैसला लेने की जिम्मेदारी संविधान सभा को सौंप दी जाए और उसका चुनाव सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के आधार पर किया जाए। Petrograd had led the February Revolution that brought down the monarchy in February 1917. Petrograd से ही फेब्रुअरी रिवॉल्यूशन शुरू हुआ जिसने 1917 फरवरी में मोनार्की को खत्म कर दिया। फरवरी 1917 में राजशाही को गद्दी से हटाने वाली क्रांति का झंडा पेत्रोग्राद की जनता के हाथों में था। अब हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है आफ्टर फरवरी। फरवरी के बाद क्या-क्या घटनाएं हुई। Army officials, land owners and industrialists were influential in the provisional government. Soviet leaders और ड्यूमा ने मिलकर प्रोविजनल गवर्नमेंट बनाया था, लेकिन इस प्रोविजनल गवर्नमेंट में आर्मी ऑफिशियल्स, लैंड ओनर्स और इंडस्ट्रियलिस्ट्स इन्फ्लुएंशियल थे। देखिए, सत्ता फिर से अमीर लोगों के हाथ में और पावरफुल लोगों के हाथ में जा रही थी। अंतरिम सरकार में सैनिक अधिकारी, भूस्वामी और उद्योगपति प्रभावशाली थे। But the liberals as well as the socialists among them worked towards an elected government. Liberals और सोशलिस्ट्स जल्दी से जल्दी एक इलेक्टेड गवर्नमेंट चाहते थे जिसमें रशिया के लोग वोट डाल के अपनी सरकार चुने।
उनमें उदारवादी और समाजवादी जल्दी से जल्दी निर्वाचित सरकार का गठन चाहते थे। Restrictions on public meetings and associations were removed. Public meetings और एसोसिएशंस पर जो रेस्ट्रिक्शंस लगा हुआ था उसे हटा लिया गया। जनसभा करने और संगठन बनाने पर लगी पाबंदी हटा ली गई। Soviets like the Petrograd Soviet were set up everywhere, though no common system of election was followed. Petrograd में जैसे सोवियत बना था वैसे ही दूसरे जगहों पे भी सोवियत्स बनने लगे थे, लेकिन हर जगह इलेक्शन का तरीका अलग-अलग था। हालांकि निर्वाचन का तरीका सब जगह एक जैसा नहीं था, लेकिन पेत्रोग्राद सोवियत की तर्ज पर सब जगह सोवियतें बना ली गई। In April 1917, the Bolshevik leader Vladimir Lenin returned to Russia from his exile. अप्रैल 1917 में बोल्शेविक ग्रुप के लीडर व्लादिमीर लेनिन एग्जाइल से वापस लौटे। अप्रैल 1917 में बोल्शेविकों के निर्वासित नेता व्लादिमीर लेनिन रूस लौट आए। He and the Bolsheviks had opposed the war since 1914. Now he felt it was time for Soviets to take over power. Vladimir Lenin और उनके बोल्शेविक ग्रुप के सपोर्टर्स 1914 से ही वॉर को अपोज कर रहे थे। अब उन्हें लगा कि सोवियत्स को सत्ता अपने हाथों में ले लेनी चाहिए। लेनिन के नेतृत्व में बोल्शेविक 1914 से ही युद्ध का विरोध कर रहे थे। उनका कहना था कि अब सोवियतों को सत्ता अपने हाथों में ले लेनी चाहिए। He declared that the war be brought to a close, land be transferred to the peasants and banks be nationalized. Vladimir Lenin ने कहा कि वॉर को अब खत्म कर दिया जाए। जिन जमीनों पर लैंड ओनर्स ने कब्जा करके रखा है उन सभी जमीनों को किसानों के पास ट्रांसफर कर दिया जाए और बैंक्स को नेशनलाइज कर दिया जाए। लेनिन ने बयान दिया कि युद्ध समाप्त किया जाए, सारी जमीन किसानों के हवाले की जाए और बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया जाए। These three demands were Lenin's April thesis. Lenin के इन तीन डिमांड्स को अप्रैल थीसिस के नाम से जाना गया।
इन तीन मांगों को लेनिन की अप्रैल थीसिस के नाम से जाना जाता है। He also argued that the Bolshevik Party rename itself the Communist Party to indicate its new radical aims. उन्होंने ये भी कहा कि बोल्शेविक्स को अपना नाम बदलकर कम्युनिस्ट पार्टी रख लेना चाहिए, क्योंकि अब हमारे जो एम है वो रेडिकल एम है। उन्होंने ये भी सुझाव दिया कि अब अपने रेडिकल उद्देश्यों को स्पष्ट करने के लिए बोल्शेविक पार्टी का नाम कम्युनिस्ट पार्टी रख दिया जाए। Most others in the Bolshevik Party were initially surprised by the April thesis. Bolshevik group के दूसरे मेंबर्स स्टार्टिंग में अप्रैल थीसिस के डिमांड्स को सुनकर काफी हैरान हुए थे। बोल्शेविक पार्टी के ज्यादातर लोगों को अप्रैल थीसिस के बारे में सुनकर काफी हैरानी हुई। They thought that the time was not ripe for a socialist revolution and the provisional government needed to be supported. उनका मानना था कि अभी सोशलिस्ट रिवॉल्यूशन का समय नहीं आया है और इसलिए अभी प्रोविजनल गवर्नमेंट को ही सपोर्ट किया जाना चाहिए। उन्हें लगता था कि अभी समाजवादी क्रांति के लिए सही वक्त नहीं आया है, इसलिए फिलहाल अंतरिम सरकार को ही समर्थन दिया जाना चाहिए। But the developments of the subsequent months changed their attitude. लेकिन अगले कुछ महीनों में कुछ ऐसे डेवलपमेंट्स हुए, कुछ ऐसे इवेंट्स हुए जिसने उनके इस एटीट्यूड को चेंज कर दिया। लेकिन अगले कुछ महीनों की घटनाओं ने उनकी सोच बदल दी। Through the summer the workers movement spread. गर्मियों में वर्कर्स मूवमेंट फैल गया। गर्मियों में मजदूर आंदोलन और फैल गया। In industrial areas factory committees were formed which began questioning the way industrialists ran their factories. Industrial areas में फैक्ट्री कमिटीज बनी जिनके जरिए वर्कर्स ने इंडस्ट्रियलिस्ट से उनके काम करने के तरीकों को लेकर सवाल पूछने लगे।
औद्योगिक इलाकों में फैक्ट्री कमेटियां बनाई गईं। इन कमेटियों के माध्यम से मजदूर फैक्ट्री चलाने के मालिकों के तौर तरीकों पर सवाल खड़ा करने लगे। Trade unions grew in number. Soldiers committees were formed in the army. Trade unions बड़ी संख्या में बनने लगी। आर्मी में सोल्जर्स कमिटीज बनने लगी। ट्रेड यूनियनों की तादाद बढ़ने लगी। सेना में सिपाहियों की समितियां बनने लगी। In June, about 500 Soviets sent representatives to an all Russian Congress of Soviets. जून में जो अलग-अलग सोवियत्स बने थे उसमें 500 सोवियत ने अपने रिप्रेजेंटेटिव्स भेजे All Russian Congress of Soviets में। जून में लगभग 500 सोवियतों ने अखिल रूसी सोवियत कांग्रेस में अपने प्रतिनिधि भेजे। As the provisional government saw its power reduce and Bolshevik influence grow, it decided to take stern measures against the spreading discontent. जैसे जैसे प्रोविजनल गवर्नमेंट को लगा कि उनकी पावर कम हो रही है और बोल्शेविक्स का इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है, तो उन्होंने इस डिस्कंटेंट को दबाने के लिए सख्त कदम उठाए। जैसे जैसे अंतरिम सरकार की ताकत कमजोर होने लगी और बोल्शेविकों का प्रभाव बढ़ने लगा, सरकार असंतोष को दबाने के लिए सख्त कदम उठाने लगी। It resisted attempts by workers to run factories and began arresting leaders. Workers factories चलाने की कोशिश कर रहे थे तो प्रोविजनल गवर्नमेंट ने इन वर्कर्स को रोकना शुरू किया और उनके लीडर्स को अरेस्ट करना शुरू कर दिया। सरकार ने फैक्ट्रियां चलाने की मजदूरों द्वारा की जा रही कोशिशों को रोकना और मजदूरों के नेताओं को गिरफ्तार करना शुरू कर दिया। Popular demonstrations staged by the Bolsheviks in July 1917 were sternly repressed. जुलाई 1917 में बोल्शेविक्स द्वारा एक बड़े लेवल पे किए जा रहे डेमोन्स्ट्रेशन को दमनकारी तरीके से रोका गया था। जुलाई 1917 में बोल्शेविकों द्वारा आयोजित किए गए विशाल प्रदर्शनों का भारी दमन किया गया। Many Bolshevik leaders had to go into hiding or flee. बहुत सारे बोल्शेविक लीडर्स को भागना पड़ा और छुपना पड़ा।
बहुत सारे बोल्शेविक नेताओं को छिपना या भागना पड़ा। Meanwhile, in the countryside, peasants and their socialist revolutionary leaders pressed for a redistribution of land. उसी वक्त ग्रामीण इलाकों में किसान और उनके socialist revolutionary leaders redistribution of land यानी भूमि पुनर्वितरण की डिमांड करने लगे। मतलब लैंड ओनर्स जो जमीन पर कब्जा करके बैठे थे उसे किसानों के बीच डिस्ट्रीब्यूट किया जाए। गांव में किसान और उनके समाजवादी क्रांतिकारी नेता भूमि पुनर्वितरण के लिए दबाव डालने लगे थे। Land committees were formed to handle this. इस काम को करने के लिए लैंड कमिटीज बनाई गईं। इस काम के लिए भूमि समितियां बना दी गई थी। Encouraged by the socialist revolutionaries, peasants seized land between July and September 1917. किसान सोशलिस्ट रिवॉल्यूशनरीज से इन्फ्लुएंस होके, इनकरेज होके जुलाई 1917 से सितंबर 1917 के बीच में जमीन पर कब्जा करने लगे। सामाजिक क्रांतिकारियों से प्रेरणा और प्रोत्साहन लेते हुए जुलाई से सितंबर के बीच किसानों ने बहुत सारी जमीन पर कब्जा कर लिया। अब हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है the revolution of October 1917, अक्टूबर 1917 की क्रांति। As the conflict between the provincial government and the Bolsheviks grew, Lenin feared the provisional government would set up a dictatorship. जैसे जैसे प्रोविजनल गवर्नमेंट और बोल्शेविक्स के बीच में कंफ्लिक्ट बढ़ता जा रहा था, तो लेनिन को लग रहा था कि प्रोविजनल गवर्नमेंट डिक्टेटर ना बन जाए। जैसे जैसे अंतरिम सरकार और बोल्शेविकों के बीच टकराव बढ़ता गया, लेनिन को अंतरिम सरकार द्वारा तानाशाही थोप देने की आशंका दिखाई देने लगी। In September he began discussions for an uprising against the government. सितंबर में गवर्नमेंट के अगेंस्ट लेनिन ने विद्रोह करने को लेकर डिस्कशन शुरू कर दिया था। सितंबर में उन्होंने सरकार के खिलाफ विद्रोह के बारे में चर्चा शुरू कर दी।
Bolshevik supporters in the army, Soviets and factories were brought together. Army में, सोवियत्स में, फैक्ट्रीज में जो बोल्शेविक्स के सपोर्टर्स थे उनको एक जगह लाया गया। सेना और फैक्ट्री सोवियतों में मौजूद बोल्शेविकों को इकट्ठा किया गया। On 16 October 1917, Lenin persuaded the Petrograd Soviet and the Bolshevik Party to agree to a socialist seizure of power. 16 अक्टूबर 1917 को लेनिन ने पेट्रोग्राद सोवियत और बोल्शेविक पार्टी को मनाया कि अब सत्ता पर सोशलिस्ट कंट्रोल होना चाहिए। 16 अक्टूबर 1917 को लेनिन ने पेट्रोग्राद सोवियत और बोल्शेविक पार्टी को सत्ता पर कब्जा करने के लिए राजी कर लिया। A military revolutionary committee was appointed by the Soviet under Leon Trotsky to organize the seizure. The date of the event was kept a secret. Leon Trotsky के अंदर में सोवियत ने एक मिलिट्री रिवॉल्यूशनरी कमेटी का गठन किया ताकि सत्ता पर कब्जा किया जा सके। किस डेट को विद्रोह करना था इसे सीक्रेट रखा गया। सत्ता पर कब्जे के लिए लियोन ट्रॉट्स्की के नेतृत्व में सोवियत की ओर से एक सैनिक क्रांतिकारी समिति का गठन किया गया। इस बात का खुलासा नहीं किया गया कि योजना को किस दिन लागू किया जाएगा। The uprising began on 24 October. Sensing trouble, Prime Minister Kerensky had left the city to summon troops. 24 अक्टूबर को विद्रोह शुरू हो गया। प्राइम मिनिस्टर केरेंस्की को लग गया था कि आगे उसे प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है, इसलिए वो सिटी से बाहर चला गया और ट्रूप्स को इकट्ठा करने लगा। 24 अक्टूबर को विद्रोह शुरू हो गया। संकट की आशंका को देखते हुए प्रधानमंत्री केरेंस्की सैनिक टुकड़ियों को इकट्ठा करने शहर से बाहर चले गए। At dawn, military men loyal to the government seized the buildings of two Bolshevik newspapers. जो सैनिक प्रोविजनल गवर्नमेंट के लॉयल थे उन्होंने बोल्शेविक द्वारा छापे जा रहे न्यूज़पेपर्स के बिल्डिंग पर कब्जा कर लिया।
तड़के ही सरकार के वफादार सैनिकों ने दो बोल्शेविक अखबारों के दफ्तरों पर घेरा डाल दिया। Pro government troops were sent to take over telephone and telegraph offices and protect the Winter Palace. जो सैनिक सरकार के फेवर में थे उन्होंने टेलीफोन और टेलीग्राफ ऑफिस को अपने कंट्रोल में लेना चाहा ताकि कम्युनिकेशन का कंट्रोल उनके पास हो और उन्होंने विंटर पैलेस की भी रक्षा करनी चाहिए। टेलीफोन और टेलीग्राफ दफ्तरों पर नियंत्रण प्राप्त करने और विंटर पैलेस की रक्षा करने के लिए सरकार समर्थक सैनिकों को रवाना कर दिया गया। In a swift response, the Military Revolutionary Committee ordered its supporters to seize government offices and arrest ministers. Military Revolutionary Committee ने अपने सपोर्टर्स से कहा कि गवर्नमेंट ऑफिसेस पे कब्जा कर ले और प्रोविजनल गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स को अरेस्ट कर ले। पलक झपकते क्रांतिकारी समिति ने भी अपने समर्थकों को आदेश दे दिया कि सरकारी कार्यालयों पर कब्जा कर ले और मंत्रियों को गिरफ्तार कर ले। Late in the day the ship Aurora shelled the Winter Palace. उसी दिन ऑरोरा नाम के वॉरशिप ने विंटर पैलेस पर बमबारी कर दिया। उसी दिन ऑरोरा नामक युद्धपोत ने विंटर पैलेस पर बमबारी शुरू कर दी। Other vessels sailed down the Neva and took over various military points. दूसरे वॉरशिप्स नेवा नदी के रास्ते आगे बढ़ते हुए दूसरे मिलिट्री पॉइंट्स पर कंट्रोल कर लिया। अन्य युद्धपोतों ने नेवा के रास्ते से आगे बढ़ते हुए विभिन्न सैनिक ठिकानों को अपने नियंत्रण में ले लिया। By nightfall the city was under the committee's control and the ministers had surrendered. रात तक में पूरा शहर मिलिट्री रिवॉल्यूशनरी कमेटी के कब्जे में आ चुका था और प्रोविजनल गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स ने सरेंडर कर दिया था। शाम ढलते ढलते पूरा शहर क्रांतिकारी समिति के नियंत्रण में आ चुका था और मंत्रियों ने आत्मसमर्पण कर दिया था। At a meeting of the All Russian Congress of Soviets in Petrograd, the majority approved the Bolshevik action. Petrograd में All Russian Congress of Soviets की मीटिंग में बोल्शेविक्स द्वारा उठाए गए कदमों को मेजोरिटी द्वारा अप्रूवल मिल गया था।
पेत्रोग्राद में अखिल रूसी सोवियत कांग्रेस की बैठक हुई, जिसमें बहुमत ने बोल्शेविकों की कार्रवाई का समर्थन किया। Uprisings took place in other cities. There was heavy fighting, especially in Moscow, but by December the Bolsheviks controlled the Moscow Petrograd area. दूसरे शहरों में भी विद्रोह हुआ। सबसे भयानक लड़ाई मॉस्को में हुआ, बट दिसंबर तक बोल्शेविक्स ने मॉस्को पेत्रोग्राद एरिया पर कब्जा कर लिया था। अन्य शहरों में भी बगावतें होने लगी। दोनों तरफ से जमकर गोलीबारी हुई, खास तौर से मॉस्को में। लेकिन दिसंबर तक मॉस्को पेत्रोग्राद इलाके पर बोल्शेविकों का नियंत्रण स्थापित हो चुका था। अब हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है date of the Russian Revolution, रूसी क्रांति की तारीख। Russia followed the Julian calendar until 1 February 1918. The country then changed to the Gregorian calendar, which is followed everywhere today. 1 फरवरी 1918 तक रशिया में जूलियन कैलेंडर फॉलो किया जाता था। उसके बाद वहां पे ग्रेगोरियन कैलेंडर फॉलो किया जाने लगा। रूस में फरवरी 1918 तक जूलियन कैलेंडर का अनुसरण किया जाता था। इसके बाद रूसी सरकार ने ग्रेगोरियन कैलेंडर अपना लिया, जिसका अब सब जगह इस्तेमाल किया जाता है। The Gregorian dates are 13 days ahead of the Julian dates. Gregorian calendar में डेट्स जूलियन कैलेंडर से 13 दिन आगे चलते हैं। ग्रेगोरियन कैलेंडर जूलियन कैलेंडर से 13 दिन आगे चलता है। So by our calendar the February Revolution took place on 12th March and the October Revolution took place on 7th November. Julian calendar के मुताबिक जो फरवरी रिवॉल्यूशन हुआ था वो ग्रेगोरियन कैलेंडर के हिसाब से वो 12 मार्च को हुआ था, और जूलियन कैलेंडर के मुताबिक जो october revolution हुआ था ग्रेगोरियन कैलेंडर के हिसाब से वो 7 नवंबर को हुआ था। इसका मतलब है कि हमारे कैलेंडर के हिसाब से फरवरी क्रांति 12 मार्च को और अक्टूबर क्रांति 7 नवंबर को संपन्न हुई थी। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ हम लोग का चैप्टर 2 का पार्ट 3 समाप्त होता है।
हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में चैप्टर 2 के पार्ट 4 को शुरू करेंगे और उसी के साथ हम लोग का चैप्टर 2 कंप्लीट हो जाएगा। मैं आशा करता हूं कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको फिर भी कुछ डाउट है तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। गुड डे टू एवरीवन। जय हिंद।